दक्षिण बस्तर यानी दंतेवाड़ा जिले से यह वैकेंसी है। विज्ञापन 10 जुलाई 2023 को जारी किया गया है। जिला एवं सत्र न्यायाधीश की ये वैकेंसी है। अंतिम तिथि की बात करें तो 10 अगस्त 2023 तक शाम के 5 बजे तक आप लोग पते पर भेज सकते हैं। इसके बाद स्वीकृत नहीं किए जाएंगे। तो अलग अलग पदों की ये भर्ती, जैसे स्टेनोग्राफर हिंदी के लिए चार पोस्ट, स्टेनो टाइपिंग के लिए एक पोस्ट है, सहायक ग्रेड तीन के लिए तैंतीस पोस्ट है, और स्वीपर तीन, वाटरमैन के लिए छः, चौकीदार के लिए चार पोस्ट, टोटल तेरह पोस्ट यहाँ से निकाली गई है। शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो स्टेनोग्राफर इसके लिए है किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक, साथ ही साथ छत्तीसगढ़ या मध्य प्रदेश से शीघ्र लेखन या मुद्र लेखन बोर्ड से मान्यता प्राप्त बोर्ड से हिंदी शीघ्र लेखन परीक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए। साथ ही साथ कंप्यूटर का डिप्लोमा होना चाहिए। कंप्यूटर की गति की बात करें तो टाइपिंग, हिंदी टाइपिंग पाँच हज़ार प्रति घंटे के हिसाब से वर्ड होना चाहिए। और सैलरी की बात करें तो अट्ठाईस हज़ार सात सौ से लेकर इक्यानवे हज़ार तीन सौ तक इसकी सैलरी रहेगी। स्टेनो टाइपिंग पद के लिए है उन्नीस हज़ार पाँच सौ से लेकर पैंसठ हज़ार। शैक्षणिक योग्यता किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक, साथ ही साथ छत्तीसगढ़ या मध्य प्रदेश शीघ्र लेखन मुद्र लेखन बोर्ड से मान्यता प्राप्त समक्ष बोर्ड हिंदी शीघ्र लेखन में उत्तीर्ण होना चाहिए। कंप्यूटर का इसमें डिप्लोमा की ज़रूरत पड़ेगी। पाँच हज़ार प्रति घंटे के हिसाब से टाइपिंग स्पीड होना चाहिए। सहायक ग्रेड तीन के लिए है उन्नीस हज़ार पाँच सौ से लेकर बासठ हज़ार इसकी सैलरी रहेगी। शैक्षणिक योग्यता इसका भी स्नातक, साथ ही साथ कंप्यूटर का डिप्लोमा पाँच हज़ार प्रति घंटे के हिसाब से टाइपिंग स्पीड होना चाहिए। और कलेक्टर दर जैसे अलग अलग पोस्ट है चतुर्थ श्रेणी की, वाटरमैन, चौकीदार, स्वीपर के लिए ये कलेक्टर दर से जो कि आपकी सैलरी बेसिस बनने वाला है। तो न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो पाँचवीं पास जैसे ड्राइवर के लिए ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, कुक के लिए कुक में मतलब खाना बनाने में एक्सपीरियंस होना चाहिए, माली के लिए जिस भी काम के लिए आप लोग आवेदन कर रहे हैं उसका एक्सपीरियंस होना चाहिए, ताकि ट्रेड टेस्ट भी होने वाला है। आयु की गणना की बात करें तो एक जनवरी 2023 से 18 से 40 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। छत्तीसगढ़ के मूल निवासी इसमें आवेदन कर सकते हैं। और रोजगार पंजीयन होना बहुत ही ज़रूरी है छत्तीसगढ़ का, तभी आप लोग आवेदन कर सकते हैं। तीन ईयर के आधार पर आपकी सैलरी बेसिस बनने वाला है, तो इस चीज़ पे ध्यान देने की बात है। और पता है भेजने का कार्यालय जिला एवं सत्र न्यायाधीश दक्षिण बस्तर दंतेवाड़ा छत्तीसगढ़, पिन कोड है उनचास चवालीस उनचास। अंतिम तिथि है दस अगस्त 2023 तक पाँच बजे तक ही स्वीकृत किए जाएंगे। स्पीड पोस्ट और पंजीकृत डाक के माध्यम से, किसी अन्य माध्यम से स्वीकृत नहीं किए जाएंगे। तो कृपया इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए आप लोग आवेदन कीजिए और किसी अन्य माध्यम से यह स्वीकृत नहीं किए जाएंगे, जैसे ईमेल, फैक्स, कुरियर और भी कई माध्यम होते हैं। और नियुक्ति यानी चयन की विधि क्या रहेगी, जैसे स्टेनो हिंदी, स्टेनो टाइपिंग स्टेनोग्राफर सहायक ग्रेड तीन, इसके लिए बात करते हैं। जैसे प्रथम चरण में आपका लिखित परीक्षा होने वाला है, पचास अंकों का रहेगा, यानी पचास प्रश्न इसमें रहेंगे। तो लिखित परीक्षा के बाद कौशल परीक्षा के लिए दस गुना बुलाए जाएंगे और द्वितीय चरण जो कि कौशल परीक्षा दस गुना बुलाए जाएंगे। इसके बाद क्या होगा, जैसे देखेंगे स्टेनोग्राफर हिंदी के लिए कौशल परीक्षा के लिए अस्सी अंक रहेगा और स्टेनो टाइपिंग के लिए भी अस्सी अंक होगा। तो कैसे होगा आप लोग देख लीजिए, कितना शब्द मतलब और टाइमिंग का ये पूरी चीज़ आपको देखना पड़ेगा। सहायक ग्रेड तीन के लिए भी, इसके लिए भी अंक बांट दी गई है, कंप्यूटर में कितना अंक होना चाहिए क्या है, इस जानकारी के लिए आपको पूरी डिटेल से पढ़नी होगी। वीडियो तो लंबा हो ही जा रहा है, इस वजह से शॉर्ट में थोड़ा सा कवर करने की कोशिश करते हैं। और जानकारी के लिए आप लोग वेबसाइट चेक कर सकते हैं, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट गोइंग दंतेवाड़ा पे जो भी है पीडीएफ आप यहीं से डाउनलोड कर सकते हैं। और आवेदन का फॉर्मेट कुछ इस प्रकार से है, यहाँ आपको फ़ोटो लगाना है, आवेदिका का नाम लिखना है या आवेदक का नाम पूरा हिंदी में, किस पद के लिए आवेदन कर रहा है ऊपर लिखना है, अंग्रेजी में कैपिटल का नाम, पिता का नाम अंग्रेजी में यहाँ ऐड करना है, और यहाँ पुरुष है या महिला है जो भी है भरने वाला, वर्तमान पता जहाँ आप रह रहे हैं अभी, स्थायी पता जहाँ आपका जन्म है और मतलब पहले से रह रहे हैं उसी का है जन्म से, और जन्म तिथि यहाँ ऐड करना है। और एक जनवरी दो हज़ार तेईस के अनुसार यहाँ कितना साल हो चुका है, आवेदक का मोबाइल नंबर, क्या छत्तीसगढ़ के निवासी है, अगर है तो यहाँ हाँ लिखना है। साथ ही साथ आपको समक्ष दस्तावेज संलग्न करना होगा और जितने भी जानकारी है, रोजगार पंजीयन कब करवाया, विवाहित है विवाहित है, ये पूरी ऐड करना है। कौन कौन से परीक्षा पास किए हैं, दसवीं बारहवीं पाँचवीं आठवीं, यहाँ जो भी है स्व प्रमाणित संकल्प प्रमाण पत्र जो जो देना चाहते हैं यहाँ ऐड कर सकते हैं। उसके बाद आपका हस्ताक्षर, नाम पूरा, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी यहाँ ऐड करना है। और ये भी है, देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से है। साथ ही साथ इसको भी आप लोग को भेजना पड़ेगा। तो ये रहा जो कि बोल सकते हैं एडमिट कार्ड है, पते पर आपको फिर से मतलब उन्हीं के द्वारा अगर आप लोग संलग्न होते हैं तो भेजा जाएगा। वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। कोई भी समस्या आता है तो हमारे व्हाट्सएप ग्रुप या टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।